Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो आज हम आपको अक्सिता कॉटन पे शेयर एनालिसिस बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा एंड साथ ही में हिट द बेल आइकन। सबसे पहले हम आपको कंपनी के बारे में बताएंगे, कंपनी क्या काम करती है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन है, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे एंड क्वार्टरली रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे। लाइक पास्ट ईयर्स में कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है और अभी कैसा मतलब कर रही थी और अभी कैसा कर रही है। So let's begin. Axita cotton limited नाम से पता चल जा चल जाता है कि ये एक टेक्सटाइल बेस्ड कंपनी है जहाँ पर ये मैन्युफैक्चर करती है, प्रोसेस भी करती है और फिनिश भी करती है cotton bales and cotton seeds. तो इनका जो जितना भी काम है मैन्युफैक्चरिंग, प्रोसेसिंग, फिनिशिंग, तो पूरा काम ये खुद करते हैं। मार्केट कैप है 315 करोड़, तो एक स्मॉल कैप कंपनी है ये, जो स्टॉक प्राइस टू अर्निंग इसका 21.7, इंडस्ट्री के कंपैरिजन में अभी भी कम प्राइस पे मिल रहा है। हालांकि अपने हाई पे ये चल रहा है ये share price, but still, but still अभी भी कम प्राइस टू अर्निंग पे मिल रहा है। बुक वैल्यू भी अगर आप देखेंगे तो वो भी बुक वैल्यू के कंपैरिजन में तो महंगे प्राइस पे मिल रहा है। डेट कंपनी के पास ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 14 करोड़ का डेट है। प्लेज परसेंटेज यहाँ पर ज़ीरो है, प्रमोटर्स ने एक भी परसेंट को प्लेज पे नहीं रखा है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी अच्छा है, 12.6% का रिटर्न, रिटर्न आई मीन इतना परसेंट इंटरेस्ट के मतलब 12.6% है इनका इंटरेस्ट कवरेज, तो इंटरेस्ट पे करने की कैपेबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। आरओसी और आरओई काफ़ी बढ़िया है, ये बार अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है, पिछले पास्ट ईयर्स के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा मुनाफा इस कंपनी को हुआ है। तो रिटर्न्स भी काफ़ी बढ़िया है, 59% का आरओसी है, कैपिटल को एफिशिएंटली यूज़ करके रिटर्न दिया है और इक्विटी पे भी अच्छा खासा रिटर्न मिला है 66.6% का। तो फंडामेंटली काफ़ी बढ़िया लग रही है क्योंकि कंपनी के फाइनेंशियल सुधर गए तो उस रीज़न से फंडामेंटली भी अच्छी लग रही है। फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें तो 2019 में 213 करोड़ का रेवेन्यू था, देन 484 करोड़ का, 618 करोड़ का, 829 करोड़ का। और ऐसा ही नहीं कि अभी ये 4 साल से हर साल रेवेन्यू बढ़ रहा है, पास्ट ईयर्स में भी देखेंगे तो पहले ये सिर्फ 16 करोड़ 17 करोड़ का रेवेन्यू करता था, धीरे धीरे ये अपना रेवेन्यू, इसका रेवेन्यू बढ़ता जा रहा है। एक ग्रोथ टाइप की कंपनी है, हर साल कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, तो ये काफ़ी पॉजिटिव बात है एक शेयर के लिए। लेकिन प्रॉफिट में इतना इंक्रीमेंट नहीं था, पास्ट ईयर्स में 2-3 साल कंपनी लॉस में भी थी, उसके बाद भी ज़्यादा सिर्फ लैक्स में प्रॉफिट 50 लाख 60 लाख इतना प्रॉफिट करती थी। लेकिन यहाँ पर 2022 में कंपनी ने 14 करोड़ 55 लाख का प्रॉफिट किया है। 2019 में 46 लाख का था, देन 35 लाख का था, 3 करोड़ 73 लाख का था एंड then 14 करोड़ 55 लाख। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि अब कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ने लगा है और रेवेन्यू तो बढ़ ही रहा है। अगर हम हाफ ईयरली रिजल्ट इस कंपनी के देखें तो जैसे कि सितंबर में 73 करोड़ था, मार्च 2020 में 411 करोड़ था, उस टाइम कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था 1%। सितंबर में 186 करोड़, मार्च में 433 करोड़। यहाँ पर सितंबर में भी इंक्रीज हो गया 364 करोड़ और मार्च में है 459 करोड़। तो यहाँ पर उस रीज़न से कंपनी का जो रेवेन्यू है अच्छा खासा बढ़ा है, क्योंकि सितंबर में भी कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया, मतलब, अ, और मार्च में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। और उसी के साथ कंपनी की जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो अभी भी वैसी है, 1% 2%, लेकिन कंपनी को अदर इनकम हुआ है 6 करोड़ का, उस रीज़न से कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी सुधर गई, ठीक है। लेकिन कंपनी का ये बहुत बड़ा वो दिक्कत है कि कंपनी का जो रेवेन्यू है, आई I mean mean, जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो इतना अच्छा नहीं है, 1% 2% का सिर्फ ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, तो ये एक थोड़ी अच्छी बात नहीं है, बाकी काफ़ी बढ़िया है। आई मीन सेल्स भी काफ़ी बढ़िया है और प्रॉफिट तो ठीक है, अदर इनकम के थ्रू अच्छी खासी प्रॉफिट हुई और सेल्स बढ़ा है, उस रीज़न से भी प्रॉफिट हुआ है। प्रमोटर 73.26 से 72.37, उन्होंने भी अपना जो प्रॉफिट है थोड़ा सा उन्होंने बुक किया है, फिर भी 72.37% काफ़ी अच्छी होल्डिंग है, मतलब अच्छी खासी होल्डिंग है कंपनी के पास। फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पर 6.04% उन्होंने इसी क्वार्टर में निवेश किया है। रेस्ट ऑफ द स्टेक यहाँ पर 21.58% का पब्लिक के पास है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न कंपनी की काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पर प्रमोटर्स भी अच्छे खासे हैं, फॉरेन इन्वेस्टर्स ने डायरेक्ट 6% का स्टेक लिया है और पब्लिक के पास है 21% का स्टेक। अगर हम देखेंगे टेक्सटाइल सेक्टर में तो यहाँ पर ट्राइडेंट है, काफ़ी बड़ी कंपनी है, वेल्सपुन इंडिया है, स्वान एनर्जी है, देन गारवे टेक है, जिंदल वर्ल्ड वाइड है, गो फैशन है, रेमंड है और अक्सिता कॉटन है। सब में से देखेंगे तो सबसे छोटी कंपनी यही है जिसके अभी प्रॉफिट और सेल्स वगैरह भी नहीं दिया हुआ है, और इसके कंपैरिजन में भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया बढ़िया कंपनी है। फाइव ईयर हाई है 169.80, करंटली 159.40 पे चल रहा है। आज, आज भी ये 2.18% अप था, जैसे कि मार्केट काफ़ी बहुत ही अच्छा नहीं था, बट स्टिल ये शेयर 2.18% अप था और इसने पास्ट वन ईयर में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, वन मंथ में भी अच्छे रिटर्न्स मिले हैं और वन वीक में भी लोगों को अच्छे रिटर्न्स मिले हैं एज कंपैरिजन टू बाकी शेयर्स। तो यहाँ पर अभी भी ये शेयर काफ़ी अच्छा लग रहा है, अच्छा खासा ऊपर जाने के चांसेस है क्योंकि जिस तरह से भाग रहा है तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव और लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव दोनों तरीके से आप इस शेयर को देख सकते हो। I hope आपको अक्सिता कॉटन के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.